नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Foodie SaV चैनल में और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बेहतरीन रेसिपी paneer chilli की। तो इसके लिए हमें चाहिए पनीर। ये पनीर हमने घर पे ही बनाया है और उसके अलावा हरी मिर्चें, लहसुन, शिमला मिर्च, प्याज और अगर उपलब्ध हो तो हरे प्याज। पनीर को हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसे एक बॉल में ले लेते हैं। पनीर घर पर कैसे बनाते हैं इसकी वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। अब हम इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे एक चम्मच और इसके बाद फिर एक और चम्मच, लगभग दो चम्मच हमने कॉर्नफ्लावर डाला है और एक चम्मच हम इसमें मैदा ऐड करेंगे। फिर हम इसमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी पनीर में मॉइस्चर होता है, उस मॉइस्चर के साथ ये बहुत अच्छे से चिपक जाएगा। इसे इस तरह से टॉस करके चारों तरफ से अच्छे से कोट कर लेंगे। तो इस तरह से इसको हाथों की सहायता से बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का दो चम्मच मिर्च लेकर पेस्ट बना लेंगे पानी के साथ। स्लरी के रूप में पेस्ट नहीं बनाएँगे, स्लरी बनाएँगे। और फिर उसे हम चम्मच से घोल कर अच्छे से इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे जितनी हमें ज़रूरत होगी। एक ही बार ना ऐड करें, कहीं ज़्यादा हो जाए, इसलिए थोड़ा-थोड़ा चम्मच से डालेंगे इस तरह से। ठेले वाले और रेस्टोरेंट वाले इसमें कलर का इस्तेमाल करते हैं, हमने कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। कश्मीरी लाल मिर्च जो बाज़ार में उपलब्ध होती है वो हमने लिया है और उसको पानी के साथ घोल बनाया है। इस तरह से कश्मीरी लाल मिर्च भी इसको चारों तरफ कोट कर देंगे। ये देखिए बहुत अच्छा लगने लगा है। अब हमने एक कढ़ाई में तेल गर्म कर लिया है। ये देखिए इसमें तेल डाल देते हैं, बहुत अधिक तेल में तलने की आवश्यकता नहीं है। अब इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देते हैं, बहुत अधिक नमक ऐड नहीं करेंगे और उसको मिक्स करके इसमें तल लेंगे। फ्लेम मीडियम पे रखेंगे, बहुत अधिक तेज़ फ्लेम रखने पर हो सकता है कि ये जल जाए, इसलिए हमें इसे जलाना और कठोर नहीं करना है। और थोड़ी देर बाद इसे लगभग एक मिनट के बाद अपनी जगह से खिसका दें और पलट कर देख लें कि ये पक रहा है या नहीं, कहीं चिपक तो नहीं रहा है। इस तरह से पनीर के जो टुकड़े हैं उन्हें हम पलट लेंगे और चारों तरफ से बहुत अच्छे से इसे तल लेंगे। तलने में चार से पाँच मिनट लगेंगे, इससे अधिक समय नहीं लगेगा।
अगर आपके यहाँ मेहमान आने वाले हैं और आप उन्हें paneer chili खिलाना चाहते हैं तो पहले से इसे तल कर रख लें और जब मेहमान आए तब फिर बाकी के वेजिटेबल डालकर इसको तैयार कर सकते हैं। एक्स्ट्रा ऑयल हमने इसमें से बाहर निकाल दिया है और हम हम इसमें हरे मिर्ची डाल देंगे जिसको हमने चीरा लगा लिया था और अदरक भी ऐड कर दिया है। साथ ही हमने जो लहसुन काटा हुआ है वो डाल देंगे और इसको चम्मच चला लेंगे। फिर हम इसमें बाकी की सब्जियाँ ऐड करते जाएंगे। जो हरे प्याज लिया था हमने उसको काट लिया है, उसे भी इसमें थोड़ा सा ऐड कर देते हैं। और फिर प्याज के जो बड़े टुकड़े हमने काटे हुए थे वो डाल देते हैं। और इसको थोड़ा सा भूनने के बाद फिर हम इसमें शिमला मिर्च शामिल करेंगे, जिसको हमने टुकड़ों में, बड़े टुकड़ों में काटा हुआ है। और इसको बहुत अधिक नहीं पकाना है, इससे हमें थोड़ा सा कच्चा ही रखना है। बहुत अधिक पका देने से फिर इसका स्वाद चला जाएगा। अब हम इसमें टोमेटो सॉस ऐड करेंगे। लगभग दो से तीन चम्मच टोमेटो सॉस इसमें ऐड करेंगे। और फिर इसमें हम चिली सॉस ऐड कर देते हैं। फिर हम इसमें लगभग एक से डेढ़ चम्मच सोया सॉस डाल देंगे और फिर थोड़ा सा लगभग एक चम्मच विनेगर डाल देंगे। चम्मच चलाएंगे और इसको थोड़ी देर पकने देंगे। सॉस के साथ सब्जियों को पकने देंगे। फिर हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक हमने पनीर में भी डाला हुआ है तो बहुत अधिक नहीं डालेंगे। और जो बची हुई मिर्च की घोल बची हुई थी और जिस बाउल में हमने पनीर के साथ कॉर्नफ्लावर कोट किया था उससे दोनों को एक साथ मिलाकर इसमें ऐड कर देंगे ताकि वो बचा हुआ कॉर्नफ्लावर वेस्ट ना जाए। तो मिर्च के घोल में उसको मिलाकर हमने इसमें डाल दिया है। दो से तीन मिनट के बाद हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे और जेंटली इसको मिला लेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले सभी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो नीचे लाइक का बटन है उसे ज़रूर दबा लीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए और अगर आपके कोई सुझाव हो या रिक्वेस्ट हो किसी नई रेसिपी के लिए तो हमें कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखें।
आज की हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स पर बताएँ। पनीर चिली बनकर बिल्कुल तैयार है। तो रेस्टोरेंट में ढाई सौ, तीन सौ रुपये देकर पनीर चिली खाने की आवश्यकता नहीं है। घर में तीस से चालीस रुपये या पचास रुपये के खर्च में ये बनकर तैयार हो जाएगा। मैं रेट इसका इतना कम इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अब हम इसमें ग्रीन ऑनियन डाल लेंगे। अगर आप पनीर घर पर बनाते हैं तो सचमुच ये बहुत कम खर्च, लगभग पचास रुपये खर्च में बनकर तैयार हो जाएगा। अब ये हम सर्व करेंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थम्स अप का बटन नीचे है दबा दीजिए। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.